चलिए भैया नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का सत्यादि शर्मा परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। फटाफट से ज्वाइन हो जाइए और लिंक को शेयर कर दीजिए। बहुत दिनों बाद आपसे मिलने का मौका मिला है। चलिए, कौमेशी, निधि, रानी, रवि, चलो सभी का स्वागत है, फटाफट से ज्वाइन हो जाइए। ठीक है भैया, चलो खूब दिवाली बना ली है सबने एक हफ्ते की छुट्टी के साथ। हाँ, पलक मिश्रा स्वागत है। अ, ये थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना इसे। ठीक है, चलो शुरू करते हैं क्लास को। राधे राधे सभी को, राधे राधे। <laughs> हाँ बस ये है, दिवाली अच्छी बनी थी, सभी की अच्छी बनी ऐसा लग रहा है ना। एक हफ्ते के बाद सब ज्वाइन हुए हैं क्लास के अंदर। और <laughs> चलो भैया चलिए शुरू करते हैं क्लास को। और पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ये बता दो कि चपटे कृमि में संगठन का स्तर क्या है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो चपटे कृमि होते हैं उनके अंदर क्या पाया जाता है, किस प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन होता है उनकी बॉडी के अंदर। ठीक है, चलिए हाँ स्वागत है भैया नीतू, शीला, प्रियंका, कंचना, मनीषा। हाँ भैया चिट्टी 2.0, हाँ कह सकते हैं ऐसा, पर क्या कर सकते हैं। ठीक है, बाकी के जो 10 मैच हमने जीते वो बहुत ही शानदार थे, है ना। चलो इसका आंसर दो फटाफट से, क्या हो सकता है, किस प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलेगा चपटे कृमियों में, है ना। क्या आंसर हो जाएगा इसका? तो सभी का आंसर है क्या, सी आंसर दे रहे हैं सभी। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, अंग, है ना, अंग। सबसे पहले अंग तंत्र जो देखा गया था वो किसमें देखा गया था, चपटे कृमि में देखा गया, है ना। चपटे कृमि का मतलब होता है ऐसे फ्लैट वॉर्म, ठीक है, ऐसे प्लेट, चपटे, इसलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं प्लेटी हेलमंथीज। ठीक है, प्लेटी हेलमंथीज। तो ये जो चपटे कृमि है इनके अंदर सबसे पहले क्या देखा गया, अंग तंत्र देखा गया, अंगों का विकास देखा गया। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए हैप्पी दिवाली भैया आपको भी। <laughs> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैसों का आदान प्रदान शरीर के सतह से होता है। कहने का अर्थ है कि इनमें से ऐसे कौन से वो जीव हैं जिनके अंदर जो गैसेस एक्सचेंज होती हैं सांस लेने के लिए वो स्किन के थ्रू होती है।
चलो सभी बढ़िया से दिवाली भी मना ली है अपनों ने, है ना, एक हफ्ते की छुट्टी भी इंजॉय कर ली है, वर्ल्ड कप भी हो चुका है, मतलब सारे काम एक साथ, चुनाव भी हो गए, अब तो सब हो चुका है, तो अब पढ़ लेते हैं, है ना, अब पढ़ लो, अब कुछ बचा ही नहीं, अब पढ़ना ही बचा है बस, तो पढ़ लो। चलो फटाफट से बताओ, गैसों का आदान प्रदान शरीर में जो सतह से होता है किन में होता है? डी स्पंजों में, निडेरियन में, चपटे कृमि में, या इनमें से सभी? हम्म, अरे सभी में होगा, सभी में होगा इनमें, है ना, इनके अंदर कोई वो नहीं पाया जाता कि कोई ट्रेकिया वगैरह हो या फेफड़े हो, है ना, इनके अंदर थोड़ी होते हैं, ये विकसित नहीं है जीव ज्यादा, ठीक है, तो इनकी स्किन ही ये काम कर लेती है। जैसे हम बात करें चपटे कृमि की, है ना, तो ये क्या करते हैं, आपकी जो आंतें होती हैं हमारे शरीर में पाए जाते हैं, ठीक है, पैरासाइट के रूप में पाए जाते हैं, तो ये इनकी स्किन की सतह से हमसे जुड़े होते हैं, है ना, और उसी से क्या करते हैं, सारा गैस का एक्सचेंज करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सभी में तो होता है। चलो, गूदा अनुपस्थित होता है। अब ये गूदा क्या है, एनस, एनस पूछा है। हम्म, अभी नहीं करवाए शिवानी, अभी नहीं करवाए। चलो भैया फटाफट से काम धंधे पे लौटो अपने <laughs> और क्या, ठीक है। हाँ, उसने पूछा है कि एनस किसमें अनुपस्थित होता है, एनस नहीं पाया जाता, किन में नहीं पाया जाता। देखो एनस क्या होता है, एनस का मतलब है, हम बोलते हैं ना एलिमेंट्री कैनाल, आहार नाल। आहार नाल जो मुंह से शुरू होती है इस प्रकार से हमारे अंदर, फिर आमाशय होता है, फिर क्या होती है हमारी, फिर हमारी छोटी आंत होती है, इस प्रकार से क्या होती है हमारी छोटी आंत होती है, और फाइनली फिर जाकर कहाँ खत्म होती है ये, तो एनस पे खत्म होती है। इसको बोलते हैं एनस, है ना, जहां से हम वेस्ट मटेरियल को बाहर करते हैं उसे हम बोलते हैं क्या, एनस। तो किन में नहीं पाया जाता बताओ, क्या हाइड्रा में एनस जैसी कोई चीज है? नहीं, इनमें भी नहीं है, ना जेलीफिश में ना फेसियोला में। इसका मतलब क्या है, इनमें से सभी जिनमें एनस नहीं पाया जाता, है ना। और इसको हम क्यों बोलते हैं, इसको, हाँ इसको हम क्यों बोलते हैं, देखो आहार नाल, नाल का मतलब क्या होता है, नाल का अर्थ ही क्या होता है, जो दोनों जगह से ओपन हो। आप खुद देखो आहार नाल मुख भी हमारा ओपन है और एनस भी हमारा क्या होता है, ओपन होता है, दोनों की तरफ क्या होती है, ओपनिंग होती है, इसीलिए हम इसे नाल कहते हैं, ना कि नली का। नाल का अर्थ ही होता है जो दोनों साइड से ओपन हो, ठीक है, इस आधार पे हम बोलते हैं इसे। हम्म, हाँ ठीक है। चलिए ये बताइए कि संघ एस्केहेलमिन्थीस के अंतर्गत आने वाले जंतुओं को सामान्यतः डैश कहते हैं, क्या कहते हैं?
क्या कहते हैं? हम्म, क्या कहते हैं? गोल कृमि कहते हैं। क्या कहते हैं? गोल कृमि। राउंड वॉर्म तो कहते हैं, लेकिन इनकी बॉडी के ऊपर खंड नहीं पाए जाते, है ना। जैसे कि हमने कहा प्लेटी हेलमिन्थीस, तो वो थे चपटे। चपटे के अंदर फिर क्या होगा, थोड़ा सा और डेवलपमेंट हुआ, थोड़े से वो क्या हो गए, फिर उनके अंदर ऐसे समझो कि थोड़ा सा चपटे से क्या होंगे, वो थोड़ा सा गोल, उनकी बॉडी में क्या आएगा, गोलपन आएगा, मतलब वो थोड़े से गोल होंगे, ठीक है। तो प्लेटी हेलमिन्थीस के बाद सेकंड जो होते हैं वो कौन होते हैं, गोल कृमि होते हैं, लेकिन इनकी बॉडी के ऊपर किसी प्रकार के खंड नहीं पाए जाते हैं, है ना। एस्केरिस वगैरह का नाम आपने सुना होगा, वो सब किसमें आते हैं, वो सब आते हैं हमारे एस्के हेलमिन्थीस में, ठीक है, इसी के अंतर्गत आते हैं। हाँ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? अरे बी आंसर क्यों दे रहे हो, बी? हाँ, अरे बी कहाँ से आएगा? उसने कहा है ये जो चपटे कृमि है ये प्लेटी हेलमिन्थीस में आएंगे, ये प्लेटी हेलमिन्थीस है, प्लेटी हेलमिन्थीस, ठीक है। ये प्लेट, प्लेट वाला होता है ना, प्लेट मतलब चपटा, हम्म, ठीक है। चलिए, नीमेटोड में उत्सर्जी संरचना है, जो नीमेटोड्स होते हैं उनके अंदर उत्सर्जन के लिए क्या पाया जाता है, बताइए। नीमेटोड में उत्सर्जन के लिए क्या पाया जाता है, बताओ। हम्म, क्या पाया जाएगा? देखो अभी कुछ लोग गलत आंसर देंगे इसका। उसने पूछा है ज्वाला कोशिका, फ्लेम सेल पाई जाती है, रेनेट कोशिका होती है, नेफ्रॉन या फिर न्यूरॉन, क्या होता है? बहुत बढ़िया। अरे आपको पता है कि किन्हें कहते हैं नीमेटोड जो कहते हैं हम, वो किन्हें कहते हैं हम? हम कहते हैं राउंड वॉर्म को, है ना, जो राउंड होते हैं, गोल कृमि, ठीक है, गोल कृमि की बात हुई है, गोल कृमि के बारे में पूछा है उसने, ठीक है, उपनाम याद रखो इनके, गोल कृमि के बारे में उसने पूछा है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, रेनेट कोशिका। और रेनेट कोशिका जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, वो होती है ऐसी एच, एच आकार की कोशिका, ठीक है, एच कोशिका, एच आकार की कोशिका जो होती है रेनेट कोशिका, वो किन में पाई जाती है, वो पाई जाती है राउंड वॉर्म के अंदर।
जबकि आप लोग जो आंसर दे रहे हो ज्वाला कोशिका, वो किसमें पाया जाएगा? वो पाया जाएगा प्लेटीहेलमिन्थीस में, ठीक है, प्लेटीहेलमिन्थीस में। प्लेटीहेलमिन्थीस जो होते हैं उनके अंदर उत्सर्जन जो होता है वो ज्वाला कोशिका फ्लेम सेल से होता है। जबकि जो राउंड वॉर्म होते हैं, एस्केहेलमिन्थीस होते हैं, उनके अंदर जो, अ, उत्सर्जन होता है वो कौन से सेल से होता है? वो रेनेट सेल से होता है, ठीक है। और इसमें आधे लोग अभी ए लगा रहे थे, अब देखो बी आंसर आ गया सबका, मैंने देख के ही बोला था, ठीक है। पहले ए लगा रहे थे, अब बी लगा रहे हैं, मतलब बोल दिया तो बी हो गया ना। देखो हाँ, बी इसका आंसर सही होगा, क्योंकि नीमेटोड जो होते हैं वो एस्केहेलमिन्थीस में आते हैं। ये बताओ लोआ लोआ किसका वैज्ञानिक नाम है? लोआ लोआ किसका वैज्ञानिक नाम है? जल्दी से, लोआ लोआ किसका वैज्ञानिक नाम है? हम्म, अब इसमें भी मुझे पता है आप लोग तुक्के लगाओगे, लगाओ चलो। हम्म, देखो ये ना एक बीमारी भी है, इससे बीमारी भी होती है। ये नेत्र कमी आँखों में पाया जाता है, ठीक है, आँखों में छोटे छोटे, देखना आप इसे देखोगे आपको दिखेगा ही भी नहीं, ऐसे बारीक बारीक धागे के समान होते हैं, आँखों में पाया जाता है ये कृमि, ठीक है, हमारी आँखों में पाया जाता है नेत्र कृमि, आई वॉर्म बोलते हैं और उसी को बोलते हैं लोआ लोआ, ठीक है। तो ये कृमि है जो आँखों की बीमारी पैदा करता है आपको, आँखों की बीमारी, ऐसा धागे नुमा संरचना होती है इसकी, ठीक है। हाँ हम्म, चलिए, डैश संघ के जंतुओं का शरीर खंडित होता है, बताओ इनमें से कौन से ऐसे जंतु है जिनका शरीर क्या मिलेगा आपको? खंड के रूप में मिलेगा, खंडित मिलेगा। चलो क्या हो जाएगा? सिंपल आंसर है बहुत इसका।
हाँ, एनिलिडा, ठीक है, एनिलिडा, जैसे कि ये होता है ना केचुआ, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। इनके बॉडी के ऊपर क्या पाए जाते हैं, ऐसे खंड पाए जाते हैं, ऐसे क्या पाए जाते हैं, खंड पाए जाते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं सीटा, ठीक है। सीटा के माध्यम से चल चलते भी हैं ये लोग। इसके अलावा एक चिपचिपी नमी युक्त इनके ऊपर क्या पाई जाती है, एक लेयर पाई जाती है, है ना। इनकी स्किन के ऊपर एक नमी युक्त क्या पाई जाती है, परत पाई जाती है। और इसे क्या बोलते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, तो ये होते हैं सांस लेने के लिए, है ना, सांस लेने के लिए जो पाई जाती है इनके ऊपर, हम्म, ठीक है। उसके अलावा हमें यह भी पता है कि जो केचुआ है, ठीक है, जो केचुआ है उसका कलर कैसा होता है, उसका कलर होता है भूरा, ठीक है। और किसके कारण से, तो पोरफायरिन, पोरफायरिन वर्णक के कारण कैसा होता है, इसका कलर भूरे कलर का होता है, ठीक है। उसके अलावा इसका जो ब्लड होता है, है ना, इसका जो ब्लड है, इसमें जो ब्लड है उसमें इसका जो हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन, ठीक है, इसका जो हीमोग्लोबिन होता है वो इसके कहाँ होता है, इसके प्लाज्मा में घुला होता है। किस जीव का हीमोग्लोबिन उसके प्लाज्मा में घुला होता है, केचुए का घुला होता है। सीधी सी बात है। भूरा कलर किसके कारण है, तो पोरफायरिन वर्णन के कारण। क्या इसके अंदर आंखें होती है, इसके अंदर आंखें नहीं होती। नर मादा दोनों अंग किसमें होते हैं, एक ही शरीर में होते हैं, ठीक है ना। बहुत अच्छे से इसके बारे में पढ़ा भी है हमने, है ना। केचुए के लिए अलग से एक क्लास लगाई थी, ठीक है। तो केचुआ किसके अंतर्गत आता है, केचुआ आता है हमारा किसमें, एनिलिडा के अंदर, ठीक है। एनिलिडा का मतलब क्या होता है, जिनके ऊपर क्या पाए जाते हैं, खंड, है ना, जिनके शरीर में क्या पाए जाते हैं, जिनके शरीर पे खंड पाए जाते हैं। चलो भैया, हाँ देखिए, अगर आपको साइंस की कोई भी बैच ज्वाइन करनी है, है ना, साइंस का कोई भी अगर आपको वीडियो कोर्स ज्वाइन करना है तो आप कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं शिरिन ट्वेंटी के नाम से, जिसमें आपको उस कोर्स पर क्या मिल जाएगी, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। साइंस का बैच है, स्पेशल जो बैच रहता है साइंस का, अगर आपको वो परचेस करना है या अदर भी कोई परचेस करना हो तो आप ये वाला कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, नर या नर मादा दोनों एक साथ होते हैं इनमें। देखो ये बात समझो आप, ये क्वेश्चन केबीसी में पूछा गया था, कौन बनेगा करोड़पति आता है ना, उसमें ये पूछा गया था कि निम्न में से किसमें नर और मादा अलग अलग होते हैं, और उसमें एक ऑप्शन आपका केचुआ भी था, एक उसमें दीमक भी था, है ना। बताओ आप, ऐसे क्वेश्चन पूछे कि उसमें ये वाला क्वेश्चन आया है कि इसमें केबीसी में केचुए से क्वेश्चन पूछा था उसने कि निम्न में से बताइए कौन किसमें नर और मादा जो होते हैं वो अलग-अलग देखने को मिल सकते हैं आपको, बताओ। ऐसे क्वेश्चन केबीसी में पूछे गए और आप लोगों ने पढ़ा हुआ है बहुत अच्छे से।
हाँ चलिए ये बताओ, ट्रोकोफोर किसका लार्वा होता है? लार्वा की बात करिए, लार्वा क्या होता है भैया? लार्वा वो स्टेज है, जैसे हमारे अंदर तो लार्वा नहीं बनता है ना, इनके अंदर जो बच्चे होते हैं ना वो अपने माता पिता के जैसे दिखने से पहले एक अलग ही अवस्था में होते हैं। केबीसी के क्वेश्चन आप देखना, बहुत सारे ऐसे आपको मिल जाएंगे। एक क्वेश्चन उसने पूछा था कि जो हिरोशिमा के ऊपर बम फेंका गया था उसका नाम किसके नाम पे रखा गया था, है ना? जो बम फेंका गया था, परमाणु बम, वो किसके नाम पे रखा गया था नाम उसका? ये क्वेश्चन था उसके अंदर। सोचो आप, ऐसे क्वेश्चन आते, देखा करो ऐसी चीजें। अच्छा, हम्म, मेंढक। <laughs> अरे नहीं, नागासाकी के नाम पर, <laughs> नागासाकी के नाम पर बम का नाम थोड़ी रखा था। गजब बात करते हो। ठीक है चलो, उसने पूछा है ट्रोकोफोर किसका लार्वा है, ट्रोकोफोर किसका है? एनिलिड्स। ठीक है, तो जो एनिलिडा होते हैं ना, एनिलिडा, एनिलिडा और मोलस्का, मोलस्का, ठीक है, ये जो होते हैं, तो ऐसा लार्वा जो जल में, जल में तैरता रहता है, ठीक है, उस लार्वा को हम क्या बोलते हैं? ट्रोकोफोर लार्वा कहते हैं। ये एग्जाम का क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है, ट्रोकोफोर लार्वा किसका होता है, ठीक है, तो ध्यान रखना, या तो एनिलिड्स का होगा और या तो फिर किसका होगा, वो मोलस्का का होगा, है ना। और अगर ये ना हो तो सबसे सटीक आंसर क्या होगा हमारा? मोलस्का होगा, ठीक है। हाँ, बम का नाम, एक का नाम था लिटिल मैन, एक का नाम था फैट मैन, ठीक है, तो जो पायलट था उसकी माता के नाम पे रखा गया था, ये आंसर है इसका, नागासाकी। थोड़ा सा स्क्रीन नीचे कर देना, स्क्रीन कट रही, मुझे पूरा नहीं दिख रहा। चलो इसका आंसर दो, हिरुडिनेरिया कौन है? हम्म, सीधा सा आंसर है क्या हो जाएगा? जोक इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जोक इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? जोक इसका आंसर, लीच, ठीक है। तो देखो ये करते क्या है, जो लीच होता है इस प्रकार से देखो, ये है क्या? लीच, ठीक है। ये क्या है? लीच। और लीच की बॉडी पे कितने खंड होते हैं? तैतीस, ठीक है, थर्टी थ्री खंड होते हैं। ये भी एनिलिडा में ही आएगा। इसके मुंह से क्या निकलता है? इसके मुंह से हिरुडिन, हिरुडिन, इसके मुंह से क्या निकलता है? हिरुडिन का स्राव होता है। और ये हिरुडिन क्या करता है? ये हिरुडिन ब्लड को, ये हिरुडिन क्या करता है? ब्लड को जमने से रोकता है। ब्लड को जमने से क्या करता है? ये रोकता है। ये हिरुडिन ब्लड को जमने से रोकता है ताकि जो जोक है ना वो खून चूस सके, खून चूसता है ये, ठीक है। आपने देखा होगा अपरिचित मूवी अगर किसी ने देखी हो तो उसमें बहुत अच्छे से ये दिखाया है कि उसके अंदर वो उसको एक दंड देता है पेड़ से बांध कर, ठीक है। तो वहां पर वो क्या करता है, उसे पेड़ से बांध देता है, जो व्यक्ति रहता है, है ना, उसे पेड़ से बांधता है और उसके ऊपर लीच डालता है, ठीक है। और लीच डालता है ताकि वो क्या करेंगे, उसका खून चूसेंगे। तो ये वही लीच है, खून चूसते हैं। आजकल इनका यूज कहाँ करते हैं? थेरेपी में करते हैं, जैसे कि पिंपल्स वगैरह हो गई तो उसके ऊपर भी इसका यूज करते हैं, ठीक है। तो ये वो वाले लीच है, ये खून चूसते समय हिरुडिन नामक स्राव करते हैं ताकि क्या हो जाए, खून जमे ना चूसते समय। और एनिलिड में आते हैं, ठीक है। देखो अलग अलग जगह पर अलग अलग बोला जाता है, अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से बोला जाता है। लीच थेरेपी, हाँ लीच थेरेपी भी होती है, ठीक है। हाँ वही वही निधि, वही अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम है इसका, है ना, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन समुद्री चूहा है? समुद्री चूहा, और साथ में यह भी बताना कि किस वर्ग में आता है या किस किंगडम से है ना, मतलब उसमें है, किस फाइलम से है, ये बताओ। गोंच बोलते हैं, चिट्टी बोल रहा है गोंच बोलते हैं। गोंच किसको बोलते हैं? जोंक को, जोंक को बोलते हैं, है ना, केचोड़ा का। हाँ वो सही बोल रहे हो, जोंक बोलते हैं। हाँ भैया जोंक ही, उधर आपके उधर गोंच बोलते हो, गोंच की बात कर रहे हो। <laughs> चलो क्या आ जाएगा? हाँ अब आप लोगों ने दिमाग क्या लगाया होगा कि तीनों में से जो एक अलग सा नाम दिख रहा होगा, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है तो नाम भी थोड़ा सा अलग होगा जो हमने सुना नहीं होगा। ऐसा क्वेश्चन जो कभी सुना नहीं, उसका ऐसा आंसर जो कभी देखा नहीं, तुक्का। तो क्या आंसर होगा इसका? ए आंसर होगा। लेकिन ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका एनालिडा से, एनालिडा, ठीक है। तो किससे आ जाएगा ये? ये आ जाएगा एनालिडा, ठीक है, मतलब कि जो केचुए वगैरह होते हैं ना, उसी से है ये, समुद्री चूहा एनालिडा से संबंधित है। हाँ चलिए, आर्थ्रोपोड्स होते हैं, आर्थ्रोपोड्स कैसे होते हैं बताओ। हम्म, चलो बताओ फटाफट क्या आंसर होगा इसका। ऐसा लग रहा है कि आप लोगों ने दिवाली पे इतनी मिठाई खाई है कि अब आपसे ऐसे ना तो ऐसे उंगली चल पा रही आपकी, ना ऐसे आंखें खुल पा रही हैं। ऐसा लग रहा है कि अभी थोड़ा सा मिठाई के नशे में तीन चार दिन और निकाल लेंगे, है ना, भूल जाओगे खा खा के। चलो क्या आंसर हो जाएगा इसका। हाँ, उसने बोला है आर्थ्रोपोड्स। पहली बात तो ये क्या है, सबसे बड़ा संघ है, है ना। क्या है ये, सबसे बड़ा संघ है, सबसे बड़ा क्या है, संघ है, सबसे ज्यादा इसी के अंतर्गत आते हैं जितने भी जीव होते हैं। आ, अगर हम बात करें आर्थ्रोपोड्स की तो पहला क्या बोला उसने, द्विपार्श्व सममिति। द्विपार्श्व का मतलब होता है कि इनकी बॉडी को अगर हम बीच से काटेंगे, जैसे ये छोटा सा कॉकरोच है, ठीक है, ये क्या है, ये छोटा सा कॉकरोच है, ठीक है, अगर इसकी बॉडी को हम बीच से काटे ऐसे, तो देखो इसके इधर भी एक हाथ एक पैर दिख गए और इधर भी एक हाथ एक पैर दिख गए, मतलब हमारे जैसा है ये तो, है ना। तो इस प्रकार से ऐसे देखो दो ही तरफ समान, ठीक है। तो बीच से काटेंगे तो दो भागों में बढ़ जाना चाहिए, तो हाँ त्रिकोरकीय है, मतलब कि क्या इनके अंदर तीन जर्म लेयर पाई जाती है, ये बात भी सही है। क्या ये विखंडित है? हाँ है, क्यों? क्योंकि इनका जो शरीर है वो तीन हिस्सों में बटा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से सभी, ठीक है ना, इनमें से सभी। चलिए हम्म चलो, आर्थ्रोपोड्स पाए जाते हैं, आर्थ्रोपोड्स कहाँ पाए जाते हैं? हाँ सही कहा, आर्थ्रोपोड्स के बाद सबसे बड़ा फिर मोलस्का है, ठीक है। किसने बताया ये? भारती अहिरवार। हाँ भैया भारती अहिरवार सबसे बड़ा फिर वही है उसके बाद। हम्म चलिए, किसमें रहते हैं बताओ? जल में, स्थल में, वायु में, सभी में रहते हैं, ठीक है, सभी में रहते हैं। देखो कुछ कीट उड़ते हैं तो वायु में भी रहते हैं, कुछ थल पे भी रहते हैं, कुछ आपके ऑर्थोपोड्स, और कुछ जल में भी रहते हैं। जल में जैसे कि आपने सुना होगा, जल वाले का एग्जाम्पल क्या है, आपने सुना होगा क्रिस्टेशिया वर्ग, क्रिस्टेशिया, ठीक है, क्या सुना होगा? क्रिस्टेशिया का नाम सुना होगा। इसमें आपने सुना होगा क्रेफिश, क्रेफिश सुना होगा, ठीक है। आपने सुनी होगी झींगा, खाते भी हैं बहुत से लोग झींगा मछली को, ठीक है। तो क्रेफिश, झींगा, ये सब आते तो ऑर्थोपोड्स में है, तो फिर सांस किससे लेंगे ये लोग, ठीक है, ध्यान रखना। इनमें पाए जाते हैं गलफड़े, गलफड़े इनमें होते हैं गलफड़े। और जो स्थल में रहते हैं उनके पास क्या होता है, उनके पास होता है श्वास नली, मतलब कि उनके पास क्या होता है, ट्रेकिया, है ना, क्योंकि वो स्थल पे रहते हैं। ऑर्थोपोड्स जो जल में रहते हैं उनके पास गलफड़े, और इसमें से जो झींगा होती है उसके पास पाई जाती है हरित ग्रंथि। हरित ग्रंथि क्वेश्चन आता है, हरित ग्रंथि किसमें पाई जाती है? झींगा में पाई जाती है। झींगा को खाया भी जाता है। और झींगा का पालन कहाँ होता है? तो धान के खेतों में, है ना, धान के खेत, धान के खेत, धान के खेत में क्या होता है, झींगा का पालन किया जाता है, ठीक है, हाँ, हम्म, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। ये बताओ, रक्त चूसक जोंक खून चूसते समय डैश प्रतिस्कंदन को स्रावित करते हैं। पांच मिनट पहले ही हमने बात करी थी। हम्म, हाँ, सिल्वर फिश भी ऑर्थोपोड्स में आते हैं, रजत मीन चांदी मछली बोलते हैं जिसे। हाँ देखो, हिरुडिन भी क्या है, हिरुडिन तो जोंक निकालता है। ये हिपेरिन क्या है, हिपेरिन के बारे में बात करें तो हमारी डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी का एक टाइप है, डब्ल्यूबीसी के अंदर डब्ल्यूबीसी का ही एक टाइप है। क्या टाइप है, उसका नाम आपने सुना होगा बेसोफिल, ठीक है, क्या सुना होगा, बेसोफिल। कितनी मात्रा होती है इसकी, तो इसकी मात्रा होती है 0.5% हमारे ब्लड के अंदर। दूसरी बात, ये 12 घंटे से कम जीती है, 12 घंटे से, 12 घंटे से कम जीती है, ठीक है। क्या कैसी सेल है, इसको हम बोलते हैं मास्ट कोशिका। मास्ट कोशिका कैसी कोशिका है, मास्ट कोशिका। और यही जो सेल होती है ये क्या करती है, ये बनाती है हिस्टामिन, हिस्टामिन, और एक निकालती है क्या? हिपेरिन। क्या निकालती है? हिपेरिन। बाकी का हिपेरिन और कहाँ बनता है? तो एक्स्ट्रा में अगर हम बात करें कि मेन हिपेरिन कहाँ बनता है, तो फिर वो बनाता है हमारा लीवर, ठीक है। पर मैंने कहा कि बेसोफिल 12 घंटे के बाद काम करना बंद कर देती है, है ना। तो बेसोफिल अपने कार्य के दौरान जब तक ये जिंदा रहती है तब तक ये हिस्टामिन हिपेरिन बनाती रहती है। अगर इसकी मात्रा ज्यादा हो गई तो बॉडी में क्या हो जाएगा? इसकी मात्रा ज्यादा होने पर, इसकी मात्रा ज्यादा होने पर, ज्यादा होने पर क्या हो जाएगा? दमा रोग हो जाएगा, दमा रोग, ठीक है, दमा की प्रॉब्लम हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि एलर्जी वाला हिस्टामिन क्या होता है? हिस्टामिन से होती है एलर्जी, ये एलर्जी वाला केमिकल निकालती है, इसीलिए इसके बढ़ने पे हमें दमा रोग हो जाएगा, ठीक है। तो यही मैं आपको बताना चाह रही हूँ एक बात बहुत अच्छी कि यही बेसोफिल जब अपना कार्यकाल खत्म कर लेती है तो ये बेसोफिल कहाँ ट्रांसफर होती है? हमारे लीवर में ट्रांसफर होती है। और यही बेसोफिल हमारे लीवर में जाकर किस में बदल जाती है? फिर हमारे लीवर में जाकर ये बनाती है कुफर सेल, कुफर सेल, कुफर कोशिका। क्या बनाती है? कुफर कोशिका बनाती है, ठीक है, कुफर कोशिका। तो आपकी प्लीहा के अंदर जो भक्षण कोशिकाएं हैं, आपके लीवर के अंदर जो कुफर कोशिकाएं हैं, वो आखिर आई कहाँ से? वो यही बेसोफिल है जो अपना कार्यकाल खत्म करने के बाद 12 घंटे बाद जब डीएक्टिवेट होने की स्थिति में होती है तो लीवर में जाकर बैठ जाती है और वहां पर कुफर सेल बन जाती है, ये होती है, ठीक है। चलिए, तो क्या आ जाएगा? हिरुडिन जो जोक निकालता है। निम्न में से कौन एक कीट नहीं है? चलो फटाफट से आंसर दो इसका। चलिए क्या आंसर होगा? उसने बोला है निम्न में से कौन एक कीट नहीं है? मधुमक्खी कीट है, चांदी मछली कीट है, मच्छर कीट है, मकड़ी, मकड़ी जो होती है वो कीट नहीं है, है ना। म-, जो मकड़ी, अब आप बोलोगे कि सारे कीट तो इसमें आते हैं ऑर्थोपोडा में, भैया आर्थ्रोपोडा जो होता है, आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा के अंदर ये तो संघ हो गया, है ना, ये तो संघ हो गया। अब इसके अंदर वर्ग भी तो होते हैं, जैसे कि कीट वर्ग, तो ये कीट वर्ग में नहीं आती, ठीक है। किसमें आती है? एरिक, किसमें आती है ये?
एरिकनेडा, ठीक है। तो ये जो आपकी मकड़ी होती है, मकड़ी सुना हो आपने, बिच्छू सुना हो, वो सब इसमें आते हैं, ठीक है। उसके अलावा एक जीव और है जिसके बारे में, केकड़ा, केकड़ा किसमें आता है बताओ, केकड़ा किसमें आता है? ये तो आ गई आपकी, केकड़ा किसमें आता है? केकड़ा आएगा क्रिस्टेशिया वर्ग में, ठीक है। तो मैंने आपसे ये कहा कि जो कीट है, कीट वर्ग, कीट वर्ग में ये सब आएंगे, बेचारी मकड़ी नहीं आएगी, मकड़ी आर्थ्रोपोड्स में आएगी पर कीट में नहीं आएगी, वर्ग में नहीं आएगी। हाँ ठीक है, एरेक्नॉइड में, बहुत सही, ठीक है, सही कहा। चलो आगे बात करते हैं फिर से एक बार भैया, अगर आपको साइंस का कोर्स परचेस करना है, है ना, मतलब कि जिसमें ओनली साइंस रहेगा स्पेशल, तो आप शिरिन ट्वेंटी के नाम से कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं। चलो, आर्थ्रोपोड्स में देह गुहा रक्त से भरी होती है जिसे डैश कहा जाता है। आर्थ्रोपोड्स जो होते हैं उनके अंदर जो रक्त गुहा होती है, गुहा का मतलब होता है कैविटी, खाली जगह, उस खाली जगह को क्या कहते हैं? देखो जिस प्रकार से गुलाब जामुन होता है ना, गुलाब जामुन, गुलाब जामुन में चाशनी होती है, चाशनी में गुलाब जामुन होते हैं कि गुलाब जामुन में चाशनी होती है? बात दोनों एक ही है कि चाशनी में गुलाब जामुन डाल के रखते हो ना लिक्विड के अंदर, वैसे ही ये मैंने कहा ना देह गुहा, तो इनके अंदर भी इनका शरीर कटोरा, कटोरे में चाशनी, और चाशनी समझ लो ये ब्लड हो गया इनका, और इस चाशनी के अंदर जो ये गुलाब जामुन रखे ना, ये इनके अंग हैं। तो जैसे जिस प्रकार से रसगुल्ले और गुलाब जामुन चाशनी में डूबे होते हैं ना, वैसे ही ये इनके अंग भी जो होते हैं ना, वो डायरेक्ट ब्लड के संपर्क में डूबे होते हैं कटोरे के अंदर। बस वही बात कर रहे हैं। तो इसको गुलाब जामुन ना बोल के क्या बोल देंगे, हीमोसील बोल देंगे। हीमोसील होता है। हीमोसाइनिन तो क्या है, हीमोसाइनिन तो एक वर्णक है, ऑक्टोपस में पाया जाता है ब्लू ब्लू कलर का, ठीक है ना। हाँ चलो, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग भैया, गुड इवनिंग। हाँ चाकू तरबूज पे गिरे, हाँ मतलब बात समथिंग समथिंग वही है कि चाशनी में गुलाब जामुन है या गुलाब जामुन में चाशनी है। मैं, मैं बताना ये चाह रही हूँ कि उस लिक्विड के अंदर जिस प्रकार से गुलाब जामुन रखे होते हैं ना, वैसे ही बस कॉकरोच को भी खोल के देखना एक बार, ऐसा मन खुश सा हो जाएगा, ऐसा लगेगा कि मतलब क्या ही देख लिया है, मतलब दो मिनट के लिए, है ना। जैसे कि वो होता है ना स्नेल, जब आप स्नेल की एनाटॉमी करोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा जैसे किसी ने बेक समोसा खोल के रख दिया हो, ऐसे बिल्कुल आलू की परतों के जैसे उसके अंग जमे होते हैं, मतलब आप समझो, ठीक है।
आगे बात करते हैं, आर्थ्रोपोड्स का मुख्य उत्सर्जित पदार्थ क्या है? आर्थ्रोपोड्स जो होते हैं वो क्या उत्सर्जित करते हैं? अब आप बोलोगे उत्सर्जित तो सब वेस्ट मटेरियल ही करते हैं, अब इसमें क्या नया? नए से मतलब ये है कि भैया सभी के उत्सर्जित पदार्थ में कुछ कुछ चीजों की मात्रा ज्यादा होती है। किसी में यूरिया ज्यादा होता है, किसी में यूरिक एसिड ज्यादा होता है, किसी के अंदर अमोनिया ज्यादा होता है। तो उसने पूछा है कि आर्थ्रोपोड्स जो होते हैं उसमें क्या ज्यादा होता है? सी, हाँ, क्या होता है? यूरिक अम्ल ज्यादा होता है। और अगर यकीन ना आए तो एक बार कॉकरोच की वॉशरूम जरूर चेक करना, कॉकरोच के घर में जाना, है ना, तब आपको मालूम पड़ेगा कि मैं सही बोल रही हूँ या गलत बोल रही हूँ। ठीक है, जो कॉकरोच होता है उसका जो उत्सर्जित पदार्थ है वो यूरिक एसिड है, सीधी सी बात है, वो तो ऑर्थोपोड्स में आता है, है ना, तो आप देख सकते हो। चलो, मोलस्का में डैश संवहनी तंत्र पाया जाता है। मेरी बात पे यकीन ना हो तो भले ही आप, मैं कसम खा के बोल रही हूँ, अगर मेरी बात पे यकीन ना हो कि मैं बोल रही हूँ यूरिक एसिड, तो चाहो तो आज ही अपने नजदीकी कॉकरोच से पूछ लो, तुम पूछ लो, अगर उसने बोल दिया मैं गलत बोल रही हूँ तो बात की बात, पूछ लो, जाओ किसी भी कॉकरोच से पूछ लो। घर में मक्खी होगी आसपास, मच्छर घूम रहा होगा, किसी के आसपास तो होगा कहीं ना कहीं, बुलाओ उसको, पूछो अभी कॉन्फिडेंस में अपनी बात को लेकर। चलो, मोलस्का में कैसा होता है भैया? उसने बोला है कैसा होता है, खुला, बंद या नाल। भैया मोलस्का के अंदर खुला परिसंचरण होता है। खुले का मतलब क्या होता है? खुले का मतलब वही कटोरा और चाशनी वाली बात कि कटोरे के अंदर अंग डूबे रहते हैं, चाशनी में गुलाब जामुन बैठे होते हैं। हमारे अंदर क्या है? हमारे अंदर तो ये नसें पाई जाती हैं जिसे हम काट लेते हैं बार बार, ठीक है, तो वो हमारे अंदर जो है, हमारे अंदर तो नसें हैं, ठीक है। लेकिन मोलस्का क्या है? मोलस्का के अंदर खुला परिसंचरण पाया जाता है, ठीक है। हाँ, जो भी नजदीकी जो भी आपको मिल रहे हैं ऑर्थोपोड्स ढूंढो, कितने कौन कौन से ऑर्थोपोड्स हो सकते हैं आपके आसपास। जैसे कि कॉकरोच एक ऑर्थोपोड्स में आता है, है ना, टिड्डा, टिड्डा आता है, टिड्डा, मच्छर, मक्खी सब आएंगे, पूछ लो। मोलस्का का शरीर कैल्शियम कार्बोनेट के डैश से ढका होता है।
ए लो, रेखा चौहान बोल रही है कि वो हमसे बात ही नहीं करते। अरे किस बात का एटीट्यूड है उनको, <laughs> इतना एटीट्यूड अच्छी बात नहीं होती है ना। सोचो कि मच्छर मक्खी होके वो आपसे बात नहीं कर रहे हैं, गजब बात कर दी आपने। चलो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा शेल। उनके ऊपर कवच पाया जाता है, है ना, कवच पाया जाता है क्योंकि उनका शरीर बहुत एकदम होता है सॉफ्ट होता है, बिल्कुल एकदम मुलायम सा, ठीक है, मतलब कि उसको आप इस प्रकार से पकड़ोगे ना तो ऐसे पूरे ऐसे लचीले लचीले लगेंगे वो। तो उसको कैसे बचाएं, तो वो उनके ऊपर कवच पाया जाता है बच के रहने के लिए। जैसे हम जैसे लोग जाएंगे, हमको मोलस्का दिख गया तो हम घचड़ पचड़ कर देंगे उसको पकड़ के, तो वो, वो लोग कवच से ढके होते हैं, छुप के बैठते हैं हमसे कि भैया ये, ये जाहिल लोग हैं ये, है ना, मैं जाऊं तो पकड़ के बिल्कुल घचड़ पचड़ कर दूं उसको, ठीक है। तो इस प्रकार से वो कवच से ढके होते हैं बढ़िया से। आपने सुना होगा है ना, इस प्रकार से वो जब भी हमारे आसपास मकान बनते थे ना तो ऐसी सीप निकलती थी, सीप ऐसी खुलती है जो सीप है ना रेती के अंदर, वो, वो जो आपको सीप दिखता है ना वो कैल्शियम कार्बोनेट का कवच है, जिसके अंदर क्या होता है वो बेचारा जानवर छुप के बैठता है, पर वो रेती भर के लिए आते हैं हमारे उधर। तो जब अपन छोटे थे ना तब हम शंख ढूंढते फिरते थे, तो वो शंख क्या है, शंख के अंदर भी बेचारा जानवर छुपा होता है, वो मर जाता है तो उसका कंकाल बच जाता है बस, और उसी को पकड़ के बजा देते हैं अपन, ठीक है। तो वो वाला खेलने में यूज करते थे हम छोटे छोटे से, ठीक है। बाकी तो बहुत वो होता है, उस, उसकी वो अलग ही महिमा है शंख की। तो चलो आगे बात करते हैं। तिल चिट्टा में रक्त का रंग क्या होता है? चलो इसका आंसर दो फटाफट से। हम्म, कॉकरोच के खून का रंग क्या है बताओ? लाल, नीला, हरा या रंगहीन? हम्म, देखो यदि हम बात करें लाल तो होता नहीं है उसका खून, मैंने देखा है, ठीक है। नीला और हरा, हरा भी होता नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं हम नीला और रंगहीन की, तो इसका मेन आंसर हम लगाएंगे कलरलेस। क्यों? क्योंकि उसके ब्लड के अंदर किसी प्रकार का पिगमेंट नहीं पाया जाता, ठीक है। चलो, अकशेरुकी जंतुओं में सबसे विकसित दिमाग किसके पास है?
अकशेरुकी जंतुओं में सबसे विकसित दिमाग किसके पास? बताओ बताओ। मोलस्का है ना, मोलस्का जैसे कि क्रिस्टेशिया वर्ग है ना, क्रिस्टेशिया वर्ग, उसके अंदर भी हल्का सा नीला रंग होता है। जैसे झींगा मछली, झींगा के अंदर भी हल्का सा नीला ब्लड होता है। बताओ। ऑक्टोपस, इसके पास इसके जो हाथ होते हैं ना, इसके जो हाथ जो इस प्रकार से घुमाते रहता है वो, इसके हाथों के अंदर आधे से ज्यादा नर्व जो होती है इसके हाथों में पाई जाती हैं, ठीक है। और इसके पास कितना खतरनाक इसका जो दिमाग होता है वो लोब्स में बटा होता है, इतना शार्प दिमाग होता है, ठीक है। तो ऑक्टोपस जो है वो सबसे डेवलप है, उसके पास भुजाएं पाई जाती है और वो भुजाएं पटकता रहता है। आप ऑक्टोपस को कभी बंद करके नहीं रख सकते, वो कहीं से भी निकल के बाहर आ जाएगा, ठीक है, छटपटाता है ऐसे। चलो भैया, मोलस्का का मुख्य उत्सर्जी अंग क्या है? मोलस्का जो है वो क्या उत्सर्जित करते हैं? इसके लिए रुकना बनता है क्या? मोलस्का जल में रहते हैं और जल में रहने वाले जीव क्या करते हैं, क्या किस चीज का उत्सर्जन करेंगे बताओ? हाँ, अमोनिया का उत्सर्जित करेंगे ना, क्योंकि इनको ज्यादा पानी की जरूरत होती है, तो जहां पे ज्यादा पानी आपको मिलेगा वहां पर क्या हो जाएगा? अमोनिया। जलीय जीव जो होते हैं वो सब अमोनिया ही उत्सर्जित करते हैं। अमोनिया को शरीर से त्यागने के लिए हमें ज्यादा पानी की जरूरत होती है। चलो भैया, अरे दादा, साइंस बैच अगर आपको लेना है तो आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे shirin20 के नाम से, ठीक है। और उसमें मेरी ऐसी वाली फोटो रही रहेगी जिसमें थोड़े से बाल बड़े हैं, अभी तो कटवा लिए मैंने, पहचान लेना, ठीक है। तो आप इस shirin20 coupon code apply कर सकते हो, इसमें आपको 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। चलो, उपास्थिल मछली नहीं है। उपास्थिल का मतलब है ऐसी कौन सी मछली है जिसमें कार्टिलेज नहीं पाए जाते। लगेगी ना निशा? कौन सी क्लास की बात कर रहे हो आप? हम्म, बताओ।
देखो डॉग फिश जो शार्क है उसमें भी उपास्थि पाई जाती है, विद्युत रे इसमें भी पाई जाती है, ठीक है, दंश रे इसमें भी पाई जाती है। पता है कैसी मछली है? ऐसी फ्लैट मछली देखी वो ऐसी वाली, ऐसी मछली होती है, उसकी तो छोटी छोटी सी आंखें होती हैं, ऐसी मछली उसको बोलते हैं दंश रे, ठीक है। तो इसके अंदर क्या आंसर हो जाएगा? फ्लाइंग मछली, उड़न मछली, ये मछली इसका आंसर सही है, ठीक है, ये वाली मछली सही है। हाँ चलो, निम्न में से कौन जबड़ा रहित जानवर है? निम्न में से कौन ऐसा जानवर है जिसका जबड़ा ही नहीं है? बताओ, जबड़ा नहीं है। शार्क का जबड़ा, ऐसे सुना ना, शार्क के जबड़ों से बच नहीं सकते, शार्क का जबड़ा, ठीक है, सीधा सा आंसर है। तुक्का भी लगाओगे तो कैसे लगाओगे, क्योंकि दो आंसर दिए और लास्ट में देखो क्या पूछा है, बी और सी दोनों, मतलब कि हाँ भैया बी और सी दोनों ही होंगे, ऐसे तुक्के लग जाते हैं। इसका आंसर डी सही होगा। सी, हैगफिश और लैम्प्रे ये दोनों कैसे हैं? ये दोनों जबड़ा रहित जानवर हैं, मछलियों में भी होती है, जबड़ा रहित मछलियां होती हैं। चलो, निम्न में से कौन एक मछली है? हाँ, कौन एक मछली है? समुद्री घोड़ा एक मछली है, ठीक है, समुद्री घोड़ा एक मछली है। ऐसा ऐसा घोड़ा ऐसा होता है ये, ऐसे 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 करके ऐसा होता है कहीं, ऐसा देखा है ना, समुद्री घोड़ा, ये मछली है, ठीक है, पर ये खाने के लिए नहीं है, ये मछली है क्योंकि इसकी जो हरकतें हैं वो मछली से मैच खाती हैं, ठीक है, बाकी ऐसा नहीं है कि आप इसको पकड़ लो जाल डाल के, ठीक है, इसको बोलते हैं समुद्री घोड़ा, हिप्पोकैम्पस। और सेम ऐसा ही स्ट्रक्चर आपके दिमाग में भी होता है जहां पर मेमोरी स्टोर होती है, हिप्पोकैम्पस। अगर उसको चोट लगी तो टोटल मेमोरी लॉस हो सकती है, है ना। हाँ चलो, मछलियों और उभयचरों के बीच की संयोजक कड़ी कौन सी है? जापान के लोग टेबल कुर्सी को छोड़ के सब खाते हैं। किसी दिन उनको भूख लगेगी, मालूम पड़ा अपनी ही, अपने ही हाथ अपनी ही उंगली खा जाएंगे वो।
बताओ क्या आंसर होगा इसका? उसने पूछा है मछली और उभयचर, क्या आंसर होगा इसका? तो प्रोटीटीरस, प्रोटीटीरस, ठीक है। अरे हिप्पोकैम्पस कहां से आ जाएगा? ठीक है, मछली और उभयचरों के बीच की कड़ी पूछी उसने, ये तो पूरी मछली बेचारी, हिप्पोकैम्पस कहां से लगा रहे हो? चलो, नदी में पाई जाने वाली मछली कौन सी है? बताओ, नदी में पाई जाने वाली मछली कौन सी है? नदी में पाई जाने वाली मछली कौन सी है? क्या आंसर हो जाएगा इसका? डी, लोबिया रोहिता, ठीक है, लोबिया रोहिता। बाकी देखो ये टॉर्पीडो जो ये है, विद्युत रे, शार्क वगैरह, ये तो सभी क्या है, ये सब खारे पानी में पाई जाती है। मतलब इसका मतलब है नदी का मतलब है फ्रेश वाटर, ताजा जल जो होता है नदी के अंदर, ठीक है। तो राहु, कतला, ये जो आपने नाम सुने ना, ये इसका सही आंसर होगा, ठीक है ना। चलो, अधिकांश उभयचर में डैश जोड़ी पैर होते हैं, कितने जोड़ी पैर होते हैं? हाँ, कितने होते हैं भैया? तो दो जोड़ी पैर होते हैं, ठीक है, दो जोड़ी पैर होते हैं। चलो ये इसका आंसर बताओ, निम्न में से कौन पैर और जीभ रहित उभयचर है? ऐसा कौन सा उभयचर है ना तो जिसमें जीभ है ना तो जिसके पैर है? हम्म, चलिए क्या आंसर हो जाएगा इसका? बी इसका सही आंसर है, ठीक है, ब्लाइंड वॉर्म, बी इसका आंसर सही है, ठीक है। हम्म, चलो आगे बात करते हैं। और उसने पूछा है डैश को छोड़कर उभयचर में बाह्य निषेचन होता है, किसको छोड़कर बाह्य निषेचन पाया जाता है? सभी बाह्य निषेचन का मतलब क्या होता है पता है? अपने अंडे बाहर दे देना और उनका निषेचन शरीर से बाहर कहीं होना, है ना, फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर नहीं होता। पर लेकिन इनमें से एक ऐसा भी जानवर है जिसके अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, वो एम्फीबियन है फिर भी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेलामेंडर्स, ठीक है ना, सेलामेंडर्स। हाँ बताओ, पूरे जंतु जगत में डैश के पास सबसे बड़ा आरबीसी होता है, और इसके लिए बिल्कुल नहीं रुकना, इसका आंसर हो जाएगा एम्फीब्यूला, एम्फीब्यूला, क्योंकि हमारे पास समय की कमी है थोड़ी सी, ठीक है। हम्म, चलो ये बताओ, दुनिया की एकमात्र जहरीली छिपकली है। चलो फटाफट से क्या आंसर हो जाएगा इसका? हेलोडर्मा। हेलोडर्मा जो है वो दुनिया की एकमात्र जहरीली छिपकली है, ठीक है, हेलोडर्मा। हम्म, ठीक है प्रीति, वो अभी इसी वीक में समथिंग समथिंग कभी भी बता दूंगी मैं आपको, है ना, नोटिफिकेशन डल जाएगा, या फिर मैं यूट्यूब पे ही आपको बता दूंगी कब लगेगी वो, ठीक है। जिस टाइम भी फ्री समय रहेगा तो मैं उस क्लास को लगवा दूंगी, ठीक है। चलो भैया, आज का हमारी समय सीमा समाप्त हुई है और अब आपकी नेक्स्ट क्लास रहेगी, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।